Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो students, class 10th first flight book का चैप्टर नंबर 3 है Two Stories About Flying. इसके हम कुछ बहुत ही छोटे क्वेश्चन एंड आंसर्स को आज यहाँ कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हम अपने क्वेश्चंस को। तो क्वेश्चन नंबर 1 है, why was the young seagull alone, कि जो सीगल था छोटा बच्चा वो अकेला क्यों था। तो आंसर होगा because his two brothers and sister were flying over the sea and were happily catching and eating fish, क्योंकि उसके दोनों भाई और जो बहन थी वो समुद्र के ऊपर उड़ रहे थे और बहुत खुशी-खुशी से वो फिश को कैच कर रहे थे और उसके बाद उनको वो खा रहे थे। तो इसी वजह से जो यंग सीगल था वो बिल्कुल अकेला था। तो सेकंड क्वेश्चन है, where did he sleep that night, कि उस रात को वह कहाँ पर सोया था। तो आंसर है he slept in a little hole under the ledge, कि वो लेज के नीचे एक छोटा सा होल था तो वो वहाँ पर रात को सो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, why did he not fly with his brothers and sister, कि वो अपने ब्रदर और सिस्टर की तरह क्यों नहीं उड़ पाया। तो आंसर है he didn't know how to fly, वो नहीं जानता था कि किस तरीके से उड़ा जाता है। He frightened to think that if he flies he will fall down and get hurt. अब वो डर गया था क्योंकि वो ऐसा सोचता था कि अगर वो उड़ेगा तो वो नीचे गिर जाएगा और उसके बाद उसे बहुत सारी चोट लग जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where did young seagull live, कि जो यंग सीगल था वो कहाँ पर रहता था। तो आंसर है the young seagull lived alone on his ledge, कि जो यंग सीगल था वो बिल्कुल अकेला अपनी लेज में, अपनी हद में वो रहा करता था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, why was he afraid to fly, कि वो उड़ने से डरता क्यों था। तो आंसर है he was afraid to fly because he thought his wings would not support him. अब वो उड़ने से इसलिए डरता था क्योंकि उसे लगता था कि जैसे ही वो उड़ेगा तो उसके पंख जो हैं उसका साथ नहीं देंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, what did he see throughout the day, कि उसने पूरा दिन क्या देखा। तो आंसर है he saw that his parents and his brothers and sister have mastered the art of flying and are flying very happily. उसने देखा कि उसके जो पेरेंट्स थे वो उसके भाई और बहन को उड़ने की कला में उनको मास्टर्ड कर रहे थे, यानी कि उनको उड़ने की कला में निपुण बना रहे थे, उनको कुछ उड़ने के स्किल्स वो सिखा रहे थे और वो लोग भी बड़े खुशी-खुशी से उड़ रहे थे। तो सारा दिन बैठ के वो यही देखता रहा कि उसके पेरेंट्स किस तरीके से उसके भाई और बहनों को उड़ने की कला सिखा रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, how did they taunt him, कि वो सभी लोग उस पर किस प्रकार से ताना मार रहे थे। तो आंसर है his parents and his siblings taunt him For his cowardice that he can not fly even though he is a bird. अब उसके पेरेंट्स और उसके बहन भाई उसके ऊपर ताना मार रहे थे उसकी कायरता के ऊपर कि वह उड़ नहीं सकता, और जबकि वो एक पंछी है, एक बर्ड है, और बर्ड को तो हमेशा ही उड़ना चाहिए क्योंकि ये उसका एक नेचुरल एक्शन है। तो इसी वजह से वो उसकी कायरता पर उसको ताना मार रहे थे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, who took pity on the young seagull, कि जो यंग सीगल के ऊपर दया किसने दिखाई, कौन दिखा रहा था? तो आंसर है his mother pitied on the young seagull, कि उसकी माँ को सीगल के ऊपर बहुत ही ज़्यादा दया आ रही थी क्योंकि वो उसकी माँ थी और माँ तो माँ ही होती है। उम्मीद है आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूएबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.